कार्शी की प्राची नितिहास से जुड़ी बनारसी साड़ी और बनारसी कपड़ों की बाती निराली होती है 85 हतकरगा कपड़ों की मांग सिर भारत में नहीं बलकि भारत से बढ़के विदेशों में भी है पर अफसोस राजनिती की उड़ती धूल में कहीं न कहीं बुनकर और उनकी हाथ की कारिकरी धूमिल होती जा रही है पिछले कई सालों से बुनकर यूपी सरकार से रहम की कुहार लगा रहे हैं पर सरकार टस से मस नहीं हो रही फिर वो चाहे बिजली की बड़ी कीमतों का मामला हूँ या फिर सबसीडी ना देने का मामला हाली में आए बजट से बुनकरों को उमीद थी पर अफसोसे इस बजट में भी उनके लिए कुछ ना रहा सरकार के इस रवईये से बुनकर अपने पुस्तैनी काम को छोड़ दूसरे काम को करने के लिए मजबूर होते जा रहे है मीडिया से बात करते हो एमेलह कंसारी बताते हैं कि पैसे की तंगी की वज़े से मैंने अपना हतकरगा कबाड़ी में बेज दिया और अब रोजी रोटी के लिए छोटी से किराने की दुकान चलाता हूँ मेरी ही सिर्फ ऐसी कहानी नहीं है मेरे जैसे और भी बुनकर हैं जिनकी हालत मेरी ही जैसी है आपके एसाब से कौन से सरकार जो मुलाहिम सिंग्गी थी तिया है वह पुरा हिंदुस्तान जानता है कि मतलब हमारा किस हालात में था पहले लोग लेबर मजदूरी का काम करते थे कि उसके बाद मुलाहिम चिंग ने देखा कि उत्तरपरदेश का बुंकर जो बहुत मजबूर टाइप का लोग है पालन पोशन करने पा रहा है करगे का हालाद इतना जादे बिगड़ गया था कि लोग बच्चों का पेट पालने के लिए अपना शरीर का खुन बेज रहते है जब अटल भी आरे कि सरकारी हुआ करती तो इसी तरह बुंकर का हालाद इतना बिगड़ गया था तो वो मुलाहिम चिंग ने देखा कि मतलब बुंकरों के लिए पावरलूम अगर लगा दिया जाए उनको शस्ती बिजली दिया जाए तो हमारा बुंकर जो है कुशाल हो ज लोगों पावरलूम लगा या पावरलूम लगा इपने बच्चों को खिलाया पिलाया परिवार को बढ़ा किया बहुत खुशाल था जब से यह बीज़ेपी के सरकार उतर परदेश में ही है बुंकरों को खाले परताडित किया जा रहा है कोई अधिकारी आता है आपका मिल किलो के हिसाब से लेना जी है मतलब आपकी हिसाब से बुंकरों के लिए भाजपा की सरकार लाग दायक में निकले लाग दायक कहां निकली है जो चीज आज 435 का सिलेंडर विकता रहा देकरे मार्केट में 1,000 रिपे का सिलेंडर विक रहा है इस बार दोज़ार चोवीस का क्या देना चाहिए दोज़ार चोवीस के बज़ट में लोग काफी उम्मीद लगा वीट थे क्योंकि 2023 में जब बचक फेस हुआ था मोधी जी ने 20 करोर भूंकरों को एलान किया था कि रहात दिया जाएगा बाकि कुछ ऐसा मिला नहीं जमीन पर नहीं दिखा इस वक्त हम ल कि मुहले में कहीं भी घुमले जी कोई ना कोई एक परिवार का सदस है एक दो लोग बाहर बैंगलोर कोई सूरत कोई बांबे सब जंगा कारबार के लिए बटक रहा है कोई तरह बात परिवार में हो जाता है हाथ मलते रह जाते आशू कि बच्चा एक दभी खाली मुद द कार में जो बुनकर की लोग है कहीं ने की पलान की दरफ पूरा समझ लिए उत्तर परदेश में जहां भी पुनकर हमारे साथी चाहे हिंदू चाहे मुसलमान क्यों ना हो सारे बच्चे एक दुसरे साहर छोड़के जा रहे हैं यही उत्तर परदेश हमारा बहुत अच्छा काफी लोग तारिफ कर रहा थे हाज हमको रोजगार नहीं मिला कहीं लेबर के लिए बैड़ जाए यह रोजगारे नहीं मिलेगा कहां से पैसा जब मार्केट में रहेगा तब मिलेगा अच्छा आरामी विजान सबस्वाद चुनाव आनगा यह उपीन है कि गुनकर करों कि आज काल क्या है उनकी समस्या अभी तो वरतमान में बजट पेस हुआ है बजट पेस होने के बाद बुनकरों के अंदर उतर प्रदेश के बुनकरों के अंदर जो निरासा देखी गई वह इंदम साफ प्रतित होता है मतलब बजट में आशा किया है कि 2024 में की बजट में आएगा बजट पे कुछ आसा थी कि कम सकम बजट बढ़ेगा लेकिन बजट सरकार ने दिया था उसको घटा दिया जो बजट घटा जा रहा है यह भी एक निरासा को इसे है और दिकत हो रही है कि सरकार उस पे कोई सोच विचार नहीं कर रही है बुनकर एक बड़ी संख्या में पूरे उत्तर बने से बुनकर है जो बुनकर है वो खुद तो आत्मे नीर भर है वो खुद तो कमाई कर रहा है वो खुद अपने बाल बच्चों को भरण पोशर कर रहा है उसके बाद वो दूसरें को भी रोजगार के उसर पैदा कर रहा ह डारेक्ट इंडारेक्स कई तरह के रोजगार पैदा कर रहा है ताली वले को ठेला वले को ट्रांस्पोर्ट को कूरियर को मालपारसर वले को प्लास्टिक को पाइकिंग को पालिश को अन्य की 20 तरह के लोग उन से ये तो डारेक्ट जुड़े हैं उसके बाद दुकान दार है होल सेलर हैं, रिटेलर हैं, बहुत तरह के लोग हैं, हर तरह के लोग इससे जोलकर अपना रोजगार कर रहे हैं, और हम तो जब हम साड़ी बनाते हैं, उस साड़ी के बाद एतनी प्रकिरिया होती है, कि हम कई लोगों को रोजगार देते हैं, अपने इंपलाई को तो देते ह यहां के बुनकर यहां के कला जो एक विरासत है एक heritage जो बनारस की है कि इनकी कला का नाम यहां से लेकर विदेशों में अगर यह कहा जाए कि अगर अमभानी परिवार की शादी हुई या अमिताब बच्चन के परिवार की शादि हुई या ते उससे भी पहले एक परंपरा रही है कि बनारस की साड़ियों का एक महत होता है और वो महत तो आज भी है लेकिन उसी महत्तों के चलते वो जो कलाकार हुनर मंद बुनकर है वो मजबूरी में अपना पेट पालने के लिए बनारस छोड़कर लगबग देड़ लाख चला अगर हमको सरकार अर चीज की तबुलत दे तो आज ही मशीन लगी लेगन इस तरीके से नहीं लग सकती है हमने सुनाए कि पहले आप बुनकर थी अर्णिंग नहीं के वज़े से अपने मसीने काबाड़ी के दुख काबाड़ी को वेच करके दू कान खरिदा तो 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 कोई काने साल जात करी एका मधरा स्रकों तार को अब ऐसा आया कि मन अнопत इसकतर था था ताड़ी भीट नहीं रहीं देची हूपर से बीजली का रर्ए जादा कमाई कोई नहीं अब अगर चे माली आ जा कि एक मैने का अगर बिल भुप गया दोस्टरे मैने 2200 शष्टीसू ग्या जमा करेगा कहा साथ मों क्रेगा सिर्टीव काम ही नहीं नहीं है तो पैसा कहा से जमादिए देगा ऑफपर कॉसी इंका पड़ेगा फसर पर, युक बकाया है ती इसे बैचर कहा हुआ दो को पर त। उन्हां आएगगा बात था बजैय इसको नहीं भजरी pracy भास ली जो में मनलड की दिनवर में जब दूसर चाहिन पीया जू कमाई होगी होगी मतलब मसीन से पपले इसनी कमाई होगी नहीं होगी कैसे होगी जो कमा हो देदू को क्या कहना चाहेंगे अप UP गॉर्मेंट शब UP गउब्हार। तो बुणकरों को रोलाक अरड़ दिया यह कि अचिसरे डूसरय बजड़ में क्या आपको उमित था कई बुणकरों की कुछ उजानी आएगे दिए जब चया जandota जब बड़े लिए छोटाएं कहुष औरने शब रिखाएं into जिविका का मामदा इसां कि सा थार है में तो हम पढने जाएंग तो पढ़ा नहीं है। हम काम करते हैं अधिक काम में dreapyр शर्ण विए का दोब आते हैंने आड़ी में निड़ी पनाते हैं, यह पोई दाल है। यह हमारा दीमन है, हम लोग बहुत ज्यादा तरस्ते हैं, क्योंकि बनारास के जो हाल है, आप देखिए कर दो हमें क्या हाल थे, हर घर में परिशानी है, एक अदमी यह घर में आगा दो अदमी काम करता है, पांच अदमी एक खता नहीं चलाता थे, यह मेरी गारंटी है, इसल परिशानी है, जब यह हमको परिशानी है, जब यह हमको परिशानी है, तो हमारे कर में एक खता चाहिए, वो दाल चाहिए, वो जाहिए, वो जाहिए, तो हम तहाद रुगा रगकर नहीं है, तो हम लोग बजट होले कुछ देखते ही नहीं है, तो हम लोग बजट होले अबदेटेग दिए देली नूस